आने बाले 25 साल में विक्षित भारों के निर्मान के आद्धात्म विश्वास को बोलोंध करेगी मानोनिय सद्धस्योगन भोगवान वसब्वेश्वर ने कहा था कायो को भे कैलास अथा कर्मो ही पुजा है कर्मो में ही सिर्थ उनके दिखाई मार्गों पर चलते हुए मेरी स्वरकार रास्टो निर्मात्य को पुरा करने में तत्पत्ता से जूती है आज भार्वत में एक स्थीर, निडर, निर्नायक और बड़े सपनों के लिए काम कान्ने वाले सरकार है आज भार्वत में इमांदार का सवन्मन कान्ने वाले सरकार है आज भार्वत में गरिबी को स्थाई समाधान और उनके स्थाई सवसक्ति करण के लिए काम कान्ने वाले सरकार है आज भार्वत में अभूत पुर्वा स्पीड और स्केल पर काम कान्ने वाले सरकार है आज भार्वत में इनोभेशन और टेकनोलोजी के माध्दम से जनकल्लान को सवर्बो परी रखने वाले सरकार है आज भारत में मोहिलाओं के सामने से हार बाधा को दूर करने वाली समस्वरकार आज भारत में प्रगती के साथ ही प्रकुती का भी संगरक्षण करने वाली सरकार आज भारत में विरास्वत के सोहरक्षण के साथ ही आधुनिक्ता को बढ़ावा देने वाली सरकारी आज भारत में अपनी बैसिक भुमिका को लेकर आत्म विश्वास से आगे बढ़ने वाली सरकारी मानान्य सर्दस्योगन मैं आज इस सुत्र के मद्धम से देश पास्यों का अभार व्यक्त काती हूं कि उन्होंने लगादार दो बार एक स्थीर स्वरकार को चूला है मेरी सरकार ने देशित को सोड़ेप स्वर्व परी रखा निती रोन निती में स्वर्म पूर्ण करिवर्टन की इच्छा सक्ती दिखाई साजित काल स्ट्राइक से लेकर आतंबात को पठर प्रहार तो अलो सीर से लेकर एलेशी तो हार दूस्था होसके गड़े जबाप तो आर्टिकाल आर्टिकाल 370 को हटाने से लेकर तीन तलग तो मेरी सरकार की पहलेजाल एक नेन्मा एक सरकार कि रहे हैं कि स्थीर और निर्नायक स्वरकार होने का लाब हमें एक सो साल की सबसे बड़ी आपदा और उसके बाद वनी परिष्टितियों से निपर्ने में मिल रहा है दुनिया में जहां भी राजनीतिक अस्तिरता है और देस आज भी सोन संकोट से घेरे हैं लेकिन मेरे सरकार ने राष्ट्रहित में जो भी निर्नल किये उसे सार भारत का बाकी दुनिया से बहुत बेहतर स्थितिते हैं मानोनियों सदस्यगों मेरी सरकार का सपष्ट मोथ है कि भष्टाचार लगतंत्रों का और समाजीक न्याय का सबसे बड़ा दुस्मन है इसलिए बिते बश्ट से भष्टाचार के बिरूत निरंतर लड़ाई चल रही है हमने सुनिस्चित किया है कि व्यवस्टा में इमानदार का सवनमान होगा भष्टाचरियों के लिए समाज में किसी भी प्रकार की स्वहनुवती ना हो इसके लिए समाजिक जतना भी डेस में बढ़ रहे हैं गीते बर्सों में भरष्टाचार मुक्त इकोसिस्टम बनाने की दिशा में बेनामी सम्पती अधिनियम को नोटिफाई किया गया है आर्थिक अभराद कर फरार हुए उपरादियों की सम्पती जब्द कनने के लिए Positive Economic Offenders Act परित किया गया है सरकरी कामों में पुख्योपात और भरष्टाचार के चलन को भी खोतम करने के लिए प्रोभावी सिस्टम बनाया गया है आज सरकरी कामों में टेंडर और खरिद के लिए Government E-marketplace जैसे वेवस्ता है जिसमें अब तो 3 लाग प्रोड लुपिय से अधिक का रांजक्शन हुआ है राष्ट निर्माण में इमांदर जोगदान देने बालों को आज भी से स्वनमान दिया जा रहा है इनकुम टक्स रिटान फाइल करने के कोई जोटिलताओं को खतम कर देश बासियों का जीवन आसान बनाया गया है फेसलेस जांच को बढ़ावा देने की बज़ह से बेबस्ता में पार्दोसिता आई है और उसे जबाब देह भी बनाया गया है पहले टाक्स रिटान के लिए लोंबा इंतिजार करना पढ़ता था आज आई टी आर भनने के कुछी दिनों के भीतर रिटान मिल जाता है आज जीएस्टी से पार्दोसिता के साथ साथ करदाताओं की गरिमा भी सुनी स्चित हो रही है जन्धन आधार मोबाइल से कोज फोर्ज लाबार्तियों को हाटाने से लेकर वान नेशन वान राशन कार्ड तोक एक बहुत बड़ा स्थाई सुधार हमने किया गीते बड़्सों में डीबीटी के रूप में डीजिटाल इंडिया के रूप में एक्स्ताई और पार्दोसि वेवस्ता देश ने तेयार की है आज तीन सो से जादा जो जोनाओं का पेशा सीधे लाबार्तियों के बैंक खते तोक पहुंच रहाएं अब दख्पूरी पालिद सत्त से 27 लाग करो रूपिय से जादा की रुकम क्रोरों लोगों तोक पहुंचाए गई है वार्ड बेंक की रिपर्ट काती है कि एशा जोजोना और एशी बेवस्ताओं के कारण ही करोना काल में भारोत करोणों लोगों को गरीबी रेखा से नीचे जाने से बचा पाया है जो भष्टाचा रुपता है और टाक्स की पाई-पाई का सोदुबोचक होता है तो भार टाक्स प्यार को भी गर्भ होता है मानोनिय सदस्योगन आज देश का इमांदर करदाता चाहता है कि सरोकारें सोटकाट की राजनीती से बचे एशा जो जनाए बने जो समस्ताई समाधान को प्रसाहित करें जिन से सामन्नो जोन का सशक्तिकरोन हो इसलिए मेरी सरकार ने बत्मान चुनोतियों से निपतने के साथ ही देश बासियों के दिर्खो का लिंग सशक्तिकरोन पर बोल दिया है गरिबी होटा आपके बल नारा नहीं रहे गया है आप मेरी सरकार दरा गरिब की चिंताओं का स्ताई समाधार करते हुए उससे सोशक बनाने के काम क्या जा रहा है जैसे गरिबी का एक बहुत बड़ा कारण बीमारी होती है गोंभी बीमार से गरिब परिबार का होसला पुरी तरह से तूड़ जाता है बिढियां पर्ष से डुबे जाती है गरिब को इस सिंता से मुक्त करने के लिए राष्ट बशी ब्यापी आयुसमान भारत जोजना शुरू की गई है इसके तहट पचास प्रोज से अधिक देश बासियों के लिए मुपत इलाज की सुभिधा दी गई आयुसमान भारत जोजना ने देश के क्रोणों गरीब और गरीब हने से बचाया है उनेक गरीब उनके असी हजार करोर रूपया खर्च होने से बचाया है आज देश बरने करीब 9000 जोनावसोधी केंद्र में बहुत कम प्रिमत में दावाई उकलब कराए जा रहे है इससे बिते बर्समें गरीबी के करीब 20 जोनावसोधी परिजोजना से ही देशवासियों को एक लार प्रो प्रो रूपया की मदद भी मैं समयनों नागरिकों के जीबन से जुड़े सोब से महत्तो पुण सुंसाधन पानी का उदाहरण आप सोभी के सामें रखना चाहूंगे मेरी सरकान ने हार जल पहुंचाने के लिए जल जीबन मिशन सुरू किया पहले उसके पहले तक साथ दोसोकों में देश में करीब सोभा तीन करोर घरतों की पानी का कोनेक्शन पहुंचा था लेकिन जल जीबन मिशन के तहट इन तीन बर्सों में से करीब ग्यारक करोर परिबार पाइब ट्वाटर सप्लाई से जुचा इसका सबसे ज़्यादा लाब गरीब परिबार को ही मिल रहा है उसकी चिन्ता का स्थाई समाधान हो रहा है बीते बर्सों में सरकान ने साठे तीन करोर से अधिक गरीब परिबारिवों को पक्का घर बना कर दिया है जब घर मिलता है तो नाया आत्मविश्वास आता है इससे उस परिबार का बर्तमान तो सुधारता ही है उस घर में जो संतन बड़े होते हैं उसके आत्मविश्वास में भी बृध्धी होती है सुरकान ने टैलेट, बिजली, पानी, गेस ऐसे हार मूल सुविधा की चिन्ता से गरीब को मुक्त करने का प्रियास किया है इससे देश की जन्ता को भी ये विश्वास हुआ है कि सरकार जजना और सरकारी लाव बास्तों में जमीन पर पहुंचा है और भारत देशे, बिशाल देश में भी 100% कभरेज यानि सेचुरेशन संभव है हमरी गरंत्र में लिखा है अयंकनी जो हो परोब्यति गणोह लुझके तशाम यानि ये अपना है ये परया है ये सी सोच सही नहीं होती मेरी सरकार ने बीना किसी भे़वाभ के हार बर्द के लिए काम किया है पीते कुछ बस्षो में मेरी सरकार के प्रयासों के नतिजा है कि उन्हें एक मूल सुभी धाएं आज या तो स्वत प्रतिश्यत आबादी तक पहुंच चुकी है या फिर उस लख्ठों के बहुत निकट है मेरी सरकार हार योणा में सवत प्रतिश्यत सचुरेशन के साथ ही उन्तद्य के प्रतिवी पूरी निस्टा से काम कर रही है हमारी कसी से कि जोजणाओ का लाव सही और सभी लाभार्तियों को मिले कोई भी सरकार की जोजणा के लाव से बंचित ना हो हमने देखा है कि करोना काल के दोरान दुनिया भर में किस तरह गरीब के लिए गुजारा मुश्किल हो गिया था लेकिन भारत उन देशों में से एक है जिसने गरीब का जीवन बचाने का सरबच्च प्रतमिकता दी और कोचिस की कि देश में कोई गरीब भूका नहीं सोय है मुझे खुछी है कि मेरी सरकार ने पी एम गरीब को लाण अन्य जोजणा को नहीं परिष्थितियों के अनुसर आगे भी जलाने का निन्यों लिया है यह एक संबेद अन्सील और गरीब हीतेशी सरकार की पहचान है पी एम गरीब को लाण अन्योजणा जजणा के तहट सरकार गरीबों को मुख़त अनाज के लिए लोगभग साढ़े तीन लाक प्रोर रूपया खर्च कर चुकी आज इस जजणा की प्रसंसा पूरी बिस्सों में हो रही है इस प्रसंसा की इस प्रसंसा की ये बज़ ये भी है की टेकनोलोजी की मदद से बनी परदस वेवस्ता में आज पूरा का पूरा हार लाभारती तोग पहुच रहा है मनने सदस्यगण आमारे देश में एसे अनेक बर्ग तो था एसे अनेक छेत्र है जिनकी उमीदों और आबसुकतां पर समुचित ध्यान दे कर ही समगर विकास की परिकलपना की पूरा की जा सकती है आप मेरी सरकार एसे हार बंचित बर्गों और बंचित छेत्रों को बरियता देते हुई काम कर रही है मेरे सरकार ने हार उस समाज की इच्छाओं को पूरा किया है जो सदियं से बंचित रहा था गरीब दलीत पिछडे आदिवासी इनकी इच्छाओं को पूरा कर उन्हें सोपने देखने का साहोस दिया है कोई भी काम और कोई भी काम और कोई भी प्रयास छोटा नहीं होता वलकि विकास में सभी की आपनी हुम्मी का है इसी भाब के साथ बंचित वर्गों और ओबिकसित छेत्रों के विकास पर बोल द्याग जा रहा है करेहडी ठेले फुटपाक पर बड़ी संख्या में हमारी चोटे बेवसाई अपना व्यापर करवार और दुकांधरी करते हैं मेरी सरकाने विकास में इन सथियों की भुमिका को भी सरा है इसलिए पहली बार इनको फर्मल बेंकिन से जोड़ा और प्रियम स्वनिधी के माध्गम से सस्ते और बिना गरेंटी के रिवण की बेवस्ता की जोजोना के तहट स्टीट भेंडोर्स को डिजिटाल लेंदेन के लिए प्रोस्षाहन राशी प्रदान की जा रही है अभी तक करीब 40 लाग साथियों को इसके तहट रून दिया जा चुका है मेरी सरकर की प्राप्थमित्ता में देश के 11 क्रोर छोटे किसान भी है ये छोटे किसान दोसों को से सरकर की प्राप्थमित्ता से बंचित रह थे आप इने ससक्त और सम्रूत करने के लिए हार तरह की कशिस्की जा रही है पी एम किसाम सुन्ना निधी के तहट इन छोटी किसानों को सोबा 2 लाग प्रो रूपिया से अधिक की मदद दी गई खास बात यह है कि इन लाभार्तियों में लोगभग तीन करोन लाभार्ती मोहिला है इस से अभी तक लोगभग चोबन हजार क्रो रूपिया मोहिला किसानों को मिल चुकी है इसी तरह इसी तरह छोटी किसानों के लिए फोस्वल भीमा, सोयल हेल्थ कार्ड, किसान क्रेडिट कार्ड, के सी सी की कोभरेज बढ़ाने के साथ ही हमारी सरकान ने पहली बार पोसूपालों को और मोचवारों को भी किसान क्रेडिट कार्ड की सुपिधा से जोड़ा किसानों के सामोर्थ को बढ़ाने के लिए एप्पी ओ यानी फार्मारक प्रोडूसर अर्गानेज़संस की स्तापना से लेकार फोसोलों के MSP में बुरुद्धी कात्ते हुए मेरे सरकार छोटे किसानों के साथ मोजबूते से खड़ी माने निया सदस्योगन मेरी सरकार ने अनुसुचित जाती जन जाती और अन्यों पिछड़ा वर्ख की आखंका को जगाया है यह ओही बर्खे जो विकास के लाव से सबसे अधिक बंचित था आप जो मूल सुविधाये इस बर्ख तक पहुंच रही है तो ए लोग नए सपने देखने में सक्ष्यम हो पार है अनुसुचित जाती के समाजी आर्थीक सोशक्ति करोन के लिए डक्टर अम्बेतकार उस्सोबधाम अम्रुद जल्धरा और जुबा उद्धोमी योजोना जैसे कार्योक्रम चलाए जा रहे है तो मेरी सरकार ने अभूत पुर्वप फेशल किये हैं पहले बार देश ने भगवान बिर्शामुडा के जन्म दिवस को जनजात्यों गोरव दिवस के हुट्पे बनाना सुरुद था हाल ही में मान गोड़ धाम में सरकान ने आधिवासी कान की बीरों को पहली बार राष्ट्यों स्तोर को स्रधान जली थी आज 36,000 से ओधिक आधिवासी बहुल्यों बाले गाउं को प्रधान मंत्री आधी आधर सोग्याम जोजना के तहत बिख्षित किया जा रहा है आज देश में चार्शदों से ओधिक एकलव्य मोडेल स्कुल आधिवासी छेत्रों में फुल चुकी है देश भर में तीन हज़र से ओधिक बंधन विकास केंद्रों आजिवाका के लिए साधन बने है मेरी सरकान ने राष्ट्य पिच्चावर्ग आयोक को संभी धनिक दर्जा देकार अबिशी के विल्फार के लिए हमारी प्रतिवध्धता को स्पस्ट किया है बंजारा गुमन्तु और धोगुमन्तु समुदाय के लिए भी पहली भार विल्फार एंड डेवलोप्मेंट बोर्ड का गठन किया गया मानुनियों सद्देश में एक सो से अधिक जीले इसे थे जो विकास के उने पेमानों से पीछे रहे गए थे सरकार ने इन जीलों को आखांखी जीले आस्पिरेशनाल डिस्टिस घोस्टिस कर इनके विकास पर ध्यान दिया आज ये जीले देश के दुसरे जीले से बराबरी की और बढ़ रहे हैं एकांकी ब्लोक समाजिक न्याय की एक संस्थागत बेवस्ता के तर पर बिक्सित के जा रहे हैं। बहुत बड़ी चुनती थी। मेरी सरकार ने 27 अंती के लिए भी उनेक सफल कदम उठाये हैं और भोगली चुनतियों को भी चुनती दी है। पहुंचाने के लिए मेरी सरकार ने भाइबरांट भिलेजस प्रोग्राम पर काम सुरू किया। राष्ट्यों सुरुख्या की दृस्की से भी सिमावर्ति छेत्रों में अभुत्पुर्व इंस्प्राक्ट्रिक्चर बीते सालों में तियार किया गया है। इससे भी इन छेत्रों में विकास की गती मिल रही है। पिछले कुछ दोस्कों से राष्ट्यों सुरुख्या के लिए बहुत बड़ा ख्यत्रा बन चुकी बामपत्ती हिस्सा भी आप कुछ जीलतों की सिमीत रहे गये हैं। मान्यनियों सदस्यकण मेरी सरकार की एक बहुत बड़ी उपलब्धी मोहिला ससक्ति करण की रही है। इस संधर में मुझे नारी सक्ति नामक एक प्रेड़ों कविता का स्मरोन होता है। जीसे भारत्य साहित्यों की अमर्स भीभूती स्वाधिन्ता से नानी तो था ओडिया भासा की सुप्रसिद्ध नारी को भी उतकल भारती कुंतलकु मरी साबतने लिखा था। आज से लोगभक सो बर्स पहले उन्होंने ए उद्खस किया था। बसुन्ध रातले भारत रमणी नुहे हिने नुहे दिनो अमर किर्यती कटी जुगे कभे जगतु नुहे बोली नुहे भारत के नारी प्रुथिवी पर किसी की तुलोना में ना तो हीन है ना दीन है। संपुन जगत में उसकी अमर किर्थी युगो युगो तो कभी लुप्त नहीं होगी। यानि सद्यव बनीर है। मुझे ये देकर गोर्भ हता है कि आज, आज की हमारी बेहने और बेटियां उत्कल भारती के सुपनों के अनुरू, विशोस्तोर और आपनी किर्थी पता का लाहरा रहे है। मुझे प्रसंता है कि मोहिलाओं की ऐसी प्रगती के पीसे मेरी सरकार के प्रयासों का संबल रहा है। मेरी स्वरकादर जितने भी कुल्लानकरी जजनाय शुरू की गई है उनके चेंद्रों में मोहिलाओं का जिवन आसान बनाना, मोहिलाओं को रोजगर, सो रोजगर के नई अपस्वर देना और मोहिला ससक्ति करुन रहा है मोहिला उत्थान में जहां पुराना धरानाओं और पुरानी मन्योताओं को तोड़ना भी पढ़ा, उससे भी स्वरकार पिछे नहीं हती है बेटी बचा, बेटी पढ़ा, उभी जान की सफलता आज हम देख रहे हैं सोरका के प्रयारशों से सोमाज में जो चितना आई उससे बेटियों की संख्या में निरंतर बुधी हो रही है देश में देश में पहली बार पुरुसों की तुलोना में मोहिलाओं की संख्या अधी कुई है ये बंग ये बंग मोहिलाओं का स्वास्त भी पहले के मुकाबले और बेहतर हुआ है प्रधान मंत्री सुरोख्षित मात्रु तो भियान हो या फिर प्रधान मंत्री मात्रु बंदना योजना इनमें मा और बच्चे दोनों की जिबन को बचाने में हम सफल रही है आईश्मान भारत योजना की भी लोगभग 25 प्रतिसदला भरती मोहिलाओं ही है मानने सदस्य लगवान मेरी सरकार बेटियों की पढ़ाई से लेकर उनके केरियों तो हार बाधा को दूर करने का प्रयास कर रही है देश के सरकारी स्कूलों में बेटियों के लिए अलग टैलेट का निर्माण हो या फिर सानिट रेट पेट से जुड़ी योजना इससे बेटियों के ड्रोप आउट क्रेट भी बहुत कम आई है सच्छ भारत अभियान से महिलाओं की गरिमा तो बढ़ी ही है इससे एक सुरत ठीक महवल भी उन्हें मिला है सुकन्या सुजना सम्रुधी जोजना से देश बोर की करोणों बेटियां के बेहतर अभविस्टों के लिए पहली बार सेविंग एकाउंट खुली है नई परिखस नई राष्टे सिख्ञानिती में भी बेटियां के सिख्ञा के लिए अनेक महत्तोपुनों कदम पुठाई गई है मेरी सरकार ने ये भी सुनिस्चित किया है कि किसी भी काम, किसी भी कार्यक्षेत्र में महिलाओं के लिए कोई बंदिस ना हो इसलिए माइनिंग से लेका सेना में अग्रीम मोच्चे तो हार सेक्टर में महिलाओं की भुर्ती को खोल गया दिया सोईनिक स्कूलों से लेका मिलिटरी ट्रेनिंग स्कूलों तो में आप हमारी बेटियां पढ़ाई और ट्रेनिंग कर रही है ये मेरी सरकार ही है जिसने मात्रूत अवकास को बारव सब्ताहों से बढ़ागाई 26 सब्ताह किया है मूद्रा जजना की लोगभग 70% लाभरती महिला उद्ध्यमी ही है एक स्टाडी के अनुसार इस जजना से महिलां की आर्थिक सक्ति और सामाजिक फ्रेशलम है उनकी भागी धरी बढ़ी है पी-म अबास जजना के तहट मिलने वाली घरों की रेजिस्ट्री भी महिलां के नाम को रहने से महिलां का आत्मविश्वास बढ़ाई जन्धन जजना से पहली बार देश में बेंकिंग सुभी धाम में महिलां और पुरुसों की बीच आप बराबरी आ गई है पी ति रहेज में इस स्वेश्वास असी लाख से जादा स्वयंस स्वायवता समोह भी काम कर रह जीन में करीब 9 प्रोर महिलां जूड़ी हुई है इन मोहिला सोयंग स्वायवता सम्होपल सरकार द्वारा लाखो प्रोरूपया की मदद दी जा रही है मानन या सदस्यगा हमारी विरासोत हमें जोडों से जड़ती है और हमारा विकास आस्मान को छुने का हसला देता है इसलिए मेरी सरकार ने विरासोत को मजबुती देने और विकास को प्राथमिक्ता देने की रहा चुना आज एक त्रप देश में और धाधाम का निर्मा हो रहा है तो ओही दूसरी त्रप आधुनेक संग्सद भवन भी बन रहा है एक तरप हमने केदाना धाम कासी विस्वना धाम और महाकल महालोग का निर्मान किया तो ओही हार जिल्लों में हमारी सरकार मेडिकल कोलेज भी बनवा रहा है एक तरप हम अपने तीर्थो और एतिहासिक दरहोर का विकास कर रहे हैं तो ओही दूसरी त्रप भारत दुनिया की बड़ी स्पेस पावर बन रहा है भारत ने पहला प्राइबेट सेटलेट भी लंच किया है एक तरप हम आदी संकराचाच भगवान वसब्वेशर तिरु बल्लुबर गुरु नानक देब जेसे संतो को के दिखाए रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं ओही दूसरी तरप आज भारत हाइटेक नोलेज का होब भी बनता जा रहा है एक तरप हम काशी तामिल संगोमों के जरी एक भारत तस्टे भारत की भावनात को मोज़ूत कर रही तो ओही वान नेशन वान राशनकार्ट जेसे आधुनिक वेवस्ता भी बन रही है डिजिटाल इंडिया और 5G टेकनोलोजी में भारत के सामत का लोहा आज पूरी दुनिया में माना आज भारत जहां जोग और अयुर्वेद जेसी आपनी पुरातन विधाओं को पूरी दुनिया तो पहुंचा रहा है ओही दूसरी तरफ फार्मासी ओप वाल्ड की नई पहजान भी सोसकता रहा है आज भारत प्राकुतिक खेती को मिलेट्स की आपनी पुरामपरा फसोलों को प्रसाहित कर रहा है ओही नानो इुरिया जेसी आधुनिक टेकनोलोजी का भी विकास किया है खेती के लिए एक तरफ जहां ग्रामियों इंफ्रास्टक्चर को हम बेहतर बना रहे हैं ओही दूसरी तरफ ड्रोन टेकनोलोजी से सोलार पावार से किसान को ताकत दे रहे हैं सेहरों में जहां स्मार्थ सुविधाओं के विकास पर बोल दिया जा रहा है ओही स्वामित्य जोजोना में पहली बार गाउं के घरों को की ड्रोन से मेपिंग की जा रही है आजादी के अम्रुत महसब पर जहां आज हार जिल्ले में 75 अम्रुत स्वरबर बनाया जा रहे है तो ओही सेकड़ो आधुनीक बंदे भारत प्रेने भी लंच किया जा रहे है एक और हमारे ब्यापर की प्रमपरागत ताकत ज नदी जलमार्ग और बंदोर गाउं को भी आधुनीक बनाया जा रहा है तो मोल्टी मडल कनेक्टिविटी और लोजिस्टिक पार का नेटवार भी तेयार हो रहे है मानने सदस्यगों आजादी के अम्रुतकाल में देश पंचो प्राणी की प्रेणा से आगे बढ़ रहे है गुलामी के हार नीशान हार मान सिक्ता से मुक्ति दिलानी के लिए भी मेरी सरका निरंत निरंत और प्रयास रहे है जो तभी राज पत्था और आप पत्थभ्यपत बन चुका आज पत्थभ्यपत पर नेताजी सुभास चंद्रबोस की प्रतिमा हार भारत्यों को कर रही है तो अंड़मान निकवार में भी नेताजी और आजाधी फोज के सोर्यों को हमने शन्मन दिया है अभी कुछी दिन पहले मेरी सरकार ने अंड़मान निकवार दीप सो मोहे में नेताजी सुभास चंद्रबोस आइलांड पर नेताजी को समर्पित भव्यो समर्श स्मारोक और म्यूजियों का सिड़ा न्यास भी किया है भारुतियो सेना के पुरंवीर चक्रवी जताओं के नाम पर अंड़मन निकवार के एक किस दिपों का नाम परोन भी प्याद एक प्रव नाशनल उआर मेमरियल आज राष्ट्यों सोर्यों का प्रतिक बन गया है तो ओही हमारी नोशेना को भी आप चत्रपती बीर सिवाजी महराज का दिया प्रतिक जित में गया एक तरव जहां भोगवान गिर्शा मुंडा सही तमाम आधिवासी सोतंत्रता से नावन से जुड़े संगराड़यों बन रहे है डाक्तर बाबा साहब आमबेत गर के पंचतित्थ बनाया गिया है ओही दूसरी तरव हार प्रधान मुंत्री के योगदान को दर्शाने वाले प्रधान मुंत्री संगराड़यों का निर्माण बिक्या गिया देश में प्रतों बीर बाल दिबस को भी पूरे गर्व और स्रधाके से मनाया गिया इतिहास की पिडां और उनके साथ जुड़े सिखाओं को जागरुत रखने के लिए देश में बिभाजन बिभीशिका स्मुर्ती दिबस की शुरुआत भी मेरी सरकाने की निर्माण माने निया सदस्यगण मेरी इंडिया अभिजान और आत्मनिर्भर भारत अभिजान की सफलता का लाब देश को मिलना सुरू हो चुका है आज भारत में मेनिफेक्चरिंग की अपनी केपासिटी भी बढ़ रही है और दुनिया वर से भी मेनिफेक्चरिंग कमपानिया भारत आ रहे हैं आज हम भारत में ही सेमी कंडुक्टर चीफ से लेकर हावाई जहाज के निर्माण तोक के लिए प्रयास सुरू कर चुके हैं ऐसे ही प्रयासों का परिराम है कि भारत में बने सामान का निर्यात लगा दर बढ़ रहे हैं कुछ बस से पहले तक कुछ बस पहले तो खाम बड़ी संख्या में मोबाईल फोन आयात काते थे आज भारत दुनिया में मोबाईल फोन का एक बड़ा निर्यातन बन चुका है देश में खेलोना के आयात में सत्तर प्रकिसद कौमी आई है जोब की निर्यात साट प्रकिसद से भी जादा बढ़े है मेरी सरकार की पहल नहीं पहल के परिणाम सोरुप हमारे रख्या निर्यात छोगुना हो गया है मुझे गर है मुझे गौर्फे की हमारी सेना में आज आई एन एस विक्रांथ के रूप में पहला सोदेशी यार कट केरियार भी साम्मिल गवा है हाम मैनिफेक्टरिंग के नए सेक्टर में ही प्रोबेस नहीं करे है बलकि खदी और ग्रामद्यक जेसे आपनी परमपरिक सेक्टर में भी प्रसंक्शनियों काम कर रहे हैं यह हम सभी के लिए खुशी की बात है कि आजादी के अमरुत महसब के दोरान देश के खदी और ग्रामिन उद्यक्ट्या टार नवर एक लाग प्रोर रूपिया से अधिक काच्च हो चुपा मेरी सरकार के प्रयासों से खदी के बिक्री में चार गुना बढ़ी है मानेन्य सदस्यगन मेरी सरकार ने इनवेस्टन और इंटर्पिनरशी पर निरंत और अभुत कुर्ब बल दिया है इससे दुनिया की सबसे युबा आवादिवाले हमारी देश की ताकत का सोदुपोजोग हो रहा है आज हमारी जुबा अपने इनवेस्टन की ताकत दुनिया को देखा रहे है 2015 भारत ग्लोबाल इनवेस्टन इंडेक्स में 81 स्थान पर था आप हम 40 स्थान पर पहुंच गए हैं साथ पस पहले जहां भारत में कुछ सो रेजिस्टर्ट स्टार्ट अप ही थे ओही आज ए संख्या लोगभग 90 हजर पहुंच चुके आज के युग में हमारी सेनाओ का भी युवाशक्ति में सम्रुध होगा होना युद्धोशक्ति में निपुण होना टेक्नोलोजी की पावार से लेश रहना बहुत अहम है इन सिधानतों को ध्यान में रखते हुए अगनी विर जोजना सुरू के गिये हैं इससे देश की युवाशक्ति को सेनाओं के मजधों से राष्टर की सेवा का अधिकतम अपस्वर मिलेगा मेरी सरकार देश के जुबाओं की सक्ति को खेलों के जुरिये भी देश के सुमन से जोड रही है हमारी खिलाडियों ने कमल्वेद गेम से लेकर अलम्पीक और पेरा गेम से अभुद पुर्व प्रदोस्शनकार ये सबित किया है कि उनकी प्रतिभा किसी से भी कम नहीं देश के कोने कोने से एसे प्रतिभाओं को खोजने उनका टालेंट निखारने के लिए खेलो इंडिया गेम से खेलो इंडिया सेंटर से लेकर टोफ स्कीम तक चलाई जा रही है हमारी सरकार दिभ्यां को लेकर भी पुरी तरह संबेद्वनसिल है पेस में देश में एक साइन लांग्वेज और सुगम्य भारत अभियान ने दिभ्यांग सुगों को बहुत मदद दी है माननिय सतस्यगों वी ते दोसकों में हमने भारत की इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण में दो बड़ी चुनोतियों देखी है एक इंफ्रास्ट्रक्चर के बड़े प्रजेक्ट समय पर पूरी नहीं हो पाते थे दूसरा अलग-अलग विभाग, अलग-अलग शरकारें अपने अपने सुविधा से काम करती थी इससे सरकारी संसाधोनों का दुरूपजग्भी होता था समय भी अधिक लगता था और समय नव जोन को भी खुविधा होती थी मेरी सरकान ने PM गोति सक्ति नेशनाल मास्टर प्लान बना कर इन चुनतियों से निपटने के लिए ठोश कदम उठाये है PM गोति सक्ति नेशनाल मास्टर प्लान को लेकर राज़ोर Union Territories ने भी उस्साहोद दिखाये है इस से देश में multimodal connectivity का भी विश्तार होगा मेरी सरकार भारत कभूसों का सबसे competitive logistic भब बनाने के लिए प्रयासरोत है इसके लिए पिछले बस देश में national logistic policy लागू की गई है इस policy के लागू हने से logistic cost में कफी कमी आई है मेरी सरकार देश के विकास के लिए जिस speed और scale पर काम कर रही है मेरी सरकार ने आने के बाद भारत के गरिभी के लिए औसो तोन हार रोज आवास जोजोना के ग्यारा हजार घार बने इसी अवधी में भारत में हार रोज औसो तम धाई लाक लोग प्रोड बेंड कनेक्शन से जूड़े हार रोज 55 हज़र से ज़्यादा ग्यास कनेक्शन दिये गे मुद्रा जोजना के तहेत हार रोज 700 क्रोर रुपिया से ज़्यादा का लोण दिया ग्या भारत में लोगों घार महीने एक मेडिकल कोलेज बना है इस दोरान देश में हार दिन में दो कोलेज की स्तापना हुई है हार सबता एक इनवर्सिटी बनी है सिल्फ दो साल के भितर भारत ने 220 क्रोर से ज़्यादा भेक्शिन की डोज भी दी है सोश्याल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करे तो साल 2004 से 2014 की बीच देश में जहां 145 मेडिकल कोलेज खुले थे वही मेरी सरकार ने 2014 में 2012 तक 2014 से 2022 तक 260 से अधिक मेडिकल कोलेज को लेज़ खुले मेडिकल की पढ़े कार है चात्रों के लिए ग्राजुएट और पोस्ट ग्रावट्चिस्टों की संख्या अब पहले के मुकाबले देश में दुगुनी हो चुकी है 2014 से पहले जहां देश में कुल लगभख 725 विस्टों बिद्दालय थे औहीं बीते के बल आट वर्षा में 300 से अधिक नेई विस्टों बिद्दालय बने इसे दोरान देश में 5000 से अधिक कोलेज भी खुले गई हैं इसी प्रकार फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर में भी में तो देश में कई नहीं रेकोड बने हैं प्रधान मंत्री ग्राम सोड़क जोजनामी 2013-14 तक देश में करीब 3,81,000 किलोमेटर सोड़के बनी थी जोबकि 2021-22 तक ग्रामीन सोड़कों का ये नेटवाक 7,00,000 किलोमेटर से भी जादा होने थी आप तो देश की 99 प्रतिसवत से अधिक बस्तियां सोड़क मार्स से जोड़ चुकी है वर्ल्ड बेंक सहीत औने सोंस्ताओं की स्टाड़ी के औनुसार ग्रामीन सोड़कों से गाउं में रजगार, खेती, सिख्या और स्वास्त पर बहुत सक्राम और असर पड़ा नेशनल हाउए नेटवार्ट में पिछले आठ बरसों के दोरा पुच्पन प्रतिसवत से ज्यादा की बढ़त्तरी हुई है जल्दी भारत मला प्रजेट के तहर देश के पांसो पच्चा से ज्यादा जीले हाउए से जूड़ जाएंगे और और वेवस्ता को गोती देने बाले पुरिडर्स की संख्चा छे से बढ़कर पच्चास होने बाली है इसी तरह देश के एवियेशन सेक्स्टर भी तेजी से आगे बढ़ रहा है साल दो हजार चोदा तक जहां देश में एअरपोट्स की संख्चा चस्तर थी और आप बढ़कर एक सव सेंतालिस होगे आज भारत दुनिया का तीसरा बड़ा अभियसन मार्केट बन चुका है इसमें उडान जजनाक की भी बहुत बड़ी भूमी का है भारत के रेलिये आपने आधुनिक अपतार में सामने आ रही है और देश के रेलिये मेप में औनेक दुर्गम छेत्रों भी जूट रहा है बंदे भारस एक्स्प्रेस के रूप में एक आधुनिक और सेमी हाइज स्पीड ट्रेन भार्योतिय रेल का हिस्सा बन चुका है जामु कस्मीर और नोटिस्ट के दुर्गम छेत्रों को भी रेलिये से जोड़ा जा रहा है देश के बड़े रेलिये स्टेशनों को आधुनिक बनाया जा रहा है भारोतियो रेलेल का दुनिया का सोब से बड़ा बिजली से चलने वाला रेल्वे नेटवर्क बनने की दिशा में तेजी से अग्रोसर है भारोतियो रेल को शुरुक्षित बनाने के लिए छोदेशी टेकनिक को बोज का भी हम तेजी से बिस्तर कर रहे हैं मानन्य सदस्यगोन उस सोच को बदला है जो प्रगती और प्रकुती को परसपर विरधी मानती थी मेरी सरकार ग्रीन ग्रोद पर ध्यान दे रही है और पूरे बिस्तर को मिशन लाइब से जड़ने पर बोल दे रही है हमारी सरकार ने हमारी सरकार ने पिछले आठ बोर्षों में सोलार इनर्जी चमता को करीब बीस गुना बढ़ाया आज भारत रीनिवेबल इनर्जी की चमता में बिस्तर में चोथे स्तान पर है देश के बिजली उत्पादों की चालिस प्रतिसद चमता नोन फसील फुल्स में पेदा करने का लख्यों देश में नो बोर्षों पहले ही हासिल कर लिया है एस फलता बोर्ष दो हजार सोत्तर तक नेट जिरो के हमारे संकल को सोशक करनी वाली है देश में पेट्रोल में बीस पतिस अथ इथनल ब्लेंडिंग के लग पर भी तेजी से काम चल रहे है सरकार ने हाल में मीशन हाइडरोजन को भी सिकुरूती दी है ये ग्रीन इनर्जी के चेत्रों में भारत में लाखों प्रोरूपय की निवेश की को आकर्शित करना कने बाले है इससे फोलसरूप ग्रीन इनर्जी को लेकर भी और इनर्जी सिकुरिटी के लिए भी बीदेशों में हमारी निर्भरता पोम होगी देश के सहरों में प्रोदूसों पोम कानना भी हमारे बहुत बड़ी प्राथमिकता है इसलिए इलेक्ट्रिक मोबिलीटी के लिए बहुत बड़े स्टोर पर काम चल रहा है ठेम जोजना के तहट राजनादी दिल्ली सोहित देश के उनेक सोहरों में केंद्र सरकादारा साथ हज़र से अधिक इलेक्ट्रिवन बसे पाबलिक ट्रांस्पोर्ट में जोड़े जा रही है बिते आठ गुर्सों में देश में मेट्रो नेट्वर्क में तीन गुना से अधिक बढ़त्री हुई है आज 27 शहरों में मेट्रो ट्रेन पर काम चल रहा है इसी प्रकार देश भर में एक सो से ज़्यादा नहीं वाटरोय भी बिक्सित किये जा रहा है नहीं वाटरोय से देश में ट्रांसपोर्ट सेक्टर का काया कॉल करने में मदद करेगी मानन या सदस्यवाण आज की दुनिया में उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है आज की दुनिया उनेक चुनोतियां से गुजर रहे है दोसों को पहले बनी अंतरास्टियों स्वंस्थाओं की रासंगिक्ता और प्रभाप पर भी प्रस्नों उड़ रहे हैं। इन परिश्थितियों में भारत एशाद देश बनकर उभारा है जो आज की विभाजीत दुनिया को किसी ना किसी रूप से जोड रहा है। आज भारत उन देशों में से एक है जो ग्लोबाल सप्लाइचेन पर विश्वास को फीर से सोशक्त कर रहे हैं। इसलिए आज दुनिया भारत की तरफ उमीद की नजर से देखते हैं। इस बस भारत जी ट्वेंटी जे से प्रभावी समुह का नेत्रुप्त कर रहा है। भारत की पूरी कसिस है कि जी ट्वेंटी के सोदस्यो देशों के साथ मिलकार मोजूदा बोईशिक चुनोतियों का सामुहिक समाधन तलासा जाए। मेरी सरकार इसको सिर्फ एक डिपलोमाटिक प्रोग्राम तो क्सिमित नहीं रखना चाहते है। बल्कि एप पूरे देश के प्रयास से भारत के सामुहत और संस्कूती को सोकेश करने का अफसर है। इसलिए पूरे देश के दर्जोनों सेहरों में सालवर G20 की बोईठे के आयोजित की जा रही है। मानोनियों सदस्योगों ये भारत के बोईशिक क्रिष्टों का बेहतरीन दोर है। इसमें दुनिया के विफिन्नों देशों के साथ आपने सोहयोग और मीत्रोता को सोशक्त किया है। एक तरफ हम इस वर्स S.C.O. की अध्योकता कर रहे हैं। तो ही दूसरे तरफ वर्ड का मेंबर होने के नाते इंडो-पैसिपिक में सान्ती, स्थिर्ता और समुर्धी के लिए काम कर रहे है। हमने अपने राष्ट्यों हीतों का स्वर्वपरी रखते हुए अपने भूमी का बिस्तर किया है। अपकानिस्तान में भूमी भूकम हो या फिर स्री लोंका का संकट हम सबसे पहले मानोविय स्वहत्य लेकर पहांचे। भारत को लेकर आज जो सोद्वाब है उसका लाब हमें अपकानिस्तान और यूक्रेन में पैदा हुए संकट के दोरान भी मिला। संकट में फशे अपने नागोरिकों को हम इन देशों से शुरुक्फित लेकर आए। इस दोराण भारत ने कोई अन्यो देशों के नागोरिकों की मदद करके अपना मानोविय सुरुप को पीर दुनिया के सामने प्रस्तुद किया मानोन यह सदस्यगोर भारत ने आतों को बात को लेकर जो कड़ा हुट अपनाया है उसको भी आज दुनिया समझ रहा है इसलिए आतंगबाद के विरूत भारत की आवाज को हार मौंच पर गौंभिरता से सुना जा रहा है पहले बस अक्टबर में भारत में पहली बार UNSC काउंटर टेरोरिज्म कोमिटी की एक बिशेस बोल्टक आयोजित की गई इसमें भी भारत में आतंगबाद के विरूत आपनी भूमिका को स्पोस्ट किया है साइबर सिकूरिटी से जुड़ी चीनताओं को भी मेरी सरकार गंभिता से पूरे विश्व के सामने रख रही है मेरी सरकार का हम साप मनना है कि 27 सान्ती तो भी संभव है जो भाम राजनीतिक और प्रणनीकत की रूप से सशक्त होंगे इसलिए आपनी सञ्ण सख्तिक के आधनीकी करोण पर हम निरंतर बोल दे रहे हैं माननिया सदस्योगार्ट लगत अंत्र की जननी के रूप में भारत की अनन्त यात्रा अनन्त गोर्व से भरी हुई है हमने लगत अंत्रों को एक मानोविय संशकार के रूप में विक्सित किया है समरुद किया है आपनी हजारों बोस्तों के पतीत की तहर तरही आने वाले सदियों में भी भारत मानोविय सभ्योता को की अभिरल धारा की तरह अनवरत गोतिमान रहेगा भारत का लगकंत्रों समरुद था सशक था और आगे भी सशक होता रहेगा भारत की जिवत्तना अमर थी आगे भी अमर रहेगी भारत का ज्ञान विज्ञान और अध्यत्म सदियों से विशो का मार दर्शन करता रहा है और आने वाले सदियों में भी विशो की इसी तरह रहा देगा भारत के आदर्स और मुल्लों अंधोकार से भरे गूलामी के दोर में भी अखुरुन रहे हैं और ये आगे भी अखुरुन बने रहेंगे एक राश्ट्र के रूप में भारत की पेहँचान ओतीत में भी अमर थी और भविशो में भी अमर रहेगा लगतंत्रों के केंडरों इस संग्सोत में हमारा प्रयास होना चाहिए कि हम मुश्किल लगने वाले लग्च्वत्ताई करें और उन्हें हासिल करके दिखाए जो कल होना है उसे आज पुरा करने की कसिज करें जिसे दूसरे कोई आने वाले दिनों में करने के बारे में सोच रहा है उसे हम भारत बसी पहले करके देखाए आएए अपने लगतंत्रों को सम्रुद करते हुए हम उस बेदबाक्यों को आत्मसाथ करें जिसमें कहा गया है संग अच्छधो, संग बदधं, संग बहो, मनांसी जानताम और थार हाम सब एक साथ कदम से कदम मिला कर चले हमारे संकल्प स्तरों में एकता का प्रभा हो और हमारे अंतह करण एक दुरस्ते से जुडे आए हम राष्टो निर्मान के इस महायग्य में आपने कर्तभ्यपत पर चलते हुए संग बद्धान की सपद भग पूरा करें धन्यबाद, जय हिन, जय हिन